दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। आज है 21 अप्रैल 2020। महत्वपूर्ण परीक्षाओं से जुड़ी खबरें, करंट अफेयर्स को देखेंगे। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो है यूपी पीसीएस 2020 के लिए आवेदन आज से स्टार्ट हो जाएंगे आपके। 200 पदों पर शुरुआती नोटिफिकेशन निकलेगा आपका। हमने आपको बताया था पदों की संख्या काफ़ी थी, अधियाचन आए हुए थे और वो वापस चले गए थे। वापस किस लिए गए थे कि उसमें क्षैतिज आरक्षण और जो ऊर्ध्वाधर आरक्षण है उसका सही ढंग से जो नए नियम आए हैं कोर्ट के आदेश के बाद, तमाम चीज़ें इसमें जोड़ने के लिए और ईडब्ल्यूएस का जो है निर्धारण करने के लिए किसमें कितनी सीटें हैं। दूसरी बात है कि एक लेटर आया था 2019 फरवरी में, ठीक है, उसमें ये कहा गया था कि अब डिपार्टमेंट्स ही, विभाग ही भेजेंगे अधियाचन और अधियाचन के साथ साथ ये भी भेजेंगे कि आरक्षण कितना कितना, आरक्षण का निर्धारण भी अब विभाग ही स्वयं करके भेजेंगे। तो एक थोड़ी सी ये कठिन प्रक्रिया होती है विभागों के अंदर देखना कि किसमें कितनी बाकी हैं सीटें, कितनी क्षैतिज आरक्षण की सीटें बाकी हैं, कितनी ऊर्ध्वाधर आरक्षण की सीटें बाकी हैं, सब देखना होता है डिपार्टमेंट्स को। तो इसलिए देरी हुई और जितना अभी तक सीटें उपलब्ध हैं उसी पर आपका नोटिफिकेशन आ रहा है। सीटों का बढ़ना इस बात पर निर्भर करेगा कि सरकार कितना बजट तय कर पाती है सीटों पोस्ट के लिए। फिर भी ये मान के चलिए कि 500 से 600 सीटों पर आपका रिजल्ट जब आएगा तब तक सीटें 500 से 600 आराम से हो जाएंगी। अभी आरएफओ और जो, जो वन विभाग होता है उसके पदों की संख्या, पदों के अधियाचन नहीं आ पाए हैं वापस, तो उनके भी ज़ीरो पद ही अभी हैं, ठीक है, लेकिन फॉर्म आपका अप्लाई होगा उन सब पदों के लिए। तो दोस्तों बिल्कुल समय नहीं है आपके पास, समय बिना गवाए आपको मैं बताऊंगा बुक लिस्ट पूरी, ठीक है, और टेस्ट सीरीज़ आप कहीं भी पाएँ वो ज्वाइन अवश्य कर लें अभी इस समय। टेस्ट सॉल्व करने से आपका काफ़ी कुछ हल हो जाएगा, यह समझ लीजिए आप। 50% तो आप एग्ज़ाम की तैयारी आपकी टेस्ट से हो जाएगी। आप चाहें कहीं भी टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे यहाँ भी टेस्ट चल रहा है, हम आपको अभी अपना व्हाट्सअप नंबर दे देंगे, चाहे तो टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, उसका शेड्यूल हम आपको बता देंगे। और टेस्ट सिर्फ यूपी पीसीएस 2020 के लिए ही नहीं बल्कि आर ओ आर ओ 2016 और खंड शिक्षा अधिकारी के लिए भी टेस्ट हमारे यहाँ चल रहा है। ये जो यूपी पीसीएस 2020 के टेस्ट होंगे ये दोनों लैंग्वेज में होंगे, इंग्लिश और हिंदी दोनों में उपलब्ध होंगे, बाकी के हिंदी में ही। अब रही रिजल्ट की बात, यूपी पीसीएस 2018 सहित कुछ परिणाम अर्थात एपीओ का जो प्री प्रीलिम्स का रिजल्ट है, इसके अलावा आरएफओ 2017 का रिजल्ट, ये तीनों ही रिजल्ट अब बहुत जल्द आ जाएंगे। 2018 का तो अब समझ लीजिए कि आयोग के अध्यक्ष के मूड पर है वो कब रिजल्ट दे दें, क्योंकि इसमें कुछ कार्य जो है शेष नहीं रह गया है, तो अब कभी भी यह रिजल्ट आ सकता है। और इसके अलावा एपीओ और आरएफओ भी तैयार हैं आने के लिए। रही बात उन परीक्षाओं की जो टल गई हैं, अर्थात यू पीसीएस दो हज़ार उन्नीस, आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह और खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा। इन परीक्षाओं की डेट इस बात पर निर्भर करेगी कि लॉकडाउन की अवधि कब समाप्त होगी। लॉकडाउन की अवधि समाप्त होने पर ही ये डेट निर्धारित की जाएंगी। और किसी भी प्रकार के आप भ्रम में मत रहिए, क्योंकि आयोग अध्यक्ष का पूरा प्लान है कि लॉकडाउन के बाद तुरंत एग्ज़ाम्स की प्रक्रिया जो है स्टार्ट हो जाए। तो परीक्षा की कार्रवाई जितनी होती है, इंटरनल जो जितने भी एक्शंस होते हैं वो पूरे कर लिए जाएंगे और सिर्फ आपकी परीक्षा लेनी बाकी रह जाएगी। तो उसके लिए आयोग पर्याप्त तैयारी कर रहा है। तो आप लोग भी अपनी तैयारी कर लीजिए, खंड शिक्षा अधिकारी वाले, पीसीएस 2019 मुख्य परीक्षा वाले और आर ओ आर ओ 2016 परीक्षा वाले। ठीक है, 2019 मुख्य परीक्षा के लिए हमारे यहाँ आंसर राइटिंग चल रहा है, वो आप देख सकते हैं। बाकी मुख्य परीक्षा की पूरी, पूरा कोर्स करने का अब आपके पास समय नहीं रह गया है। 2020 वाले जुड़ सकते हैं। इसके अलावा सभी मुख्य परीक्षाओं के लिए एक नया चैनल हमने स्टार्ट किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। उस लिंक को ओपन करके फेसबुक ग्रुप का दिया हुआ है लिंक, उस फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ पर भी आप लाभ ले सकते हैं सूचनाओं का। आ, कल का करंट अफेयर्स मैं नहीं दे पाया था दोस्तों, तो कल और आज का दोनों इसी में सम्मिलित रहेगा, 20 और 21 अप्रैल का। Shuttling to the cop the story of PV Sindhu, ये सिर्फ शटलिंग टू द कॉप भी पूछ सकता है, तो शटल से याद रखिएगा, ये पीवी संधू पर ये पुस्तक लिखी हुई है। किसने लिखी है? कृष्णा स्वामी वी ने। पीवी संधू कौन है? भारत की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। ठीक है, जय घोष जय घोष दिवस, ये पंजाब सरकार ने कल 20 अप्रैल को जय घोष दिवस मनाया था। ठीक है ना, जय घोष दिवस में नारे लगाए गए थे कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट। जैसे <clears throat> प्रधानमंत्री ने एक दिन आह्वान किया था कि देश वाले ताली बजाएंगे, उसी तरह का एक आह्वान था। जय घोष दिवस मनाया गया पंजाब सरकार के द्वारा, याद रखेगा। मैटरहॉर्न पर्वत ये काफ़ी चर्चा में रहा, जो आल्प्स पर्वत श्रेणी है, यूरोप की श्रेणी है, उस पर भारतीय तिरंगे का लगभग 1000 मीटर की का जो है भारतीय तिरंगा वहाँ पर उसका प्रदर्शन हुआ और यह तिरंगे का प्रदर्शन बीम लाइट के माध्यम से किया गया था और इसका जो है डिजाइन जो किया था गैरी हाफ स्टेटर ने किया था। अगर हम आल्प्स पर्वत की बात करें तो आल्प्स पर्वत जो है मध्य यूरोप का जो सबसे बड़ी पर्वत श्रेणी है आल्प्स पर्वत है। ठीक है, जो कि पश्चिम से जिस जो इसकी दिशा है ये पश्चिम से ठीक है, पश्चिम से पूर्वोत्तर की तरफ इस तरह से ये फैली हुई है। ठीक है, और कुल कुल आठ देशों से होकर गुजरती है। कौन कौन से आठ देश हैं? France, Austria, Germany, Italy, Slovenia, Switzerland और लिख्टेनस्टाइन। तो ये जो मैटरहार्न पर्वत है ये स्विट्जरलैंड में जो आल्प्स पर, आल्प्स का भाग है वहाँ पर यह स्थित है। इसकी जो ऊंचाई है 14,690 फीट लगभग है। तो ये याद रखिएगा, हो सकता है ये पूछ ले। तो शनिवार के दिन ही ये प्रदर्शन हुआ था। दरअसल हो क्या रहा है, भारत केवल एकमात्र ऐसा देश नहीं जिसका इसमें प्रदर्शन हुआ हो। इसके पहले भी कई देश जो कोरोना संकट से लड़ रहे हैं उनका समय-समय पर इन, इस पे जो है प्रदर्शन किया जाता रहा है। तो भारत का भी कोरोना से जो लड़ने का जो जज्बा है यहाँ के लोगों का, उसको उत्साह प्रदान करने के लिए, उत्साहवर्धन के लिए यह प्रदर्शन किया गया। और आल्प्स पर्वत की अगर सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए दोस्तों तो माउंट ब्लैक जो है, जो कि फ्रांस में स्थित है, वो फाल आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। अक्सर ये एग्जाम में पूछा जाता है। आरोग्य सेतु ऐप जो कि कोरोना को ट्रैक करने वाला ऐप है, जिसका कि प्रधानमंत्री मोदी ने लोगों से आह्वान भी किया था कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग डाउनलोड करें, तो दुनिया का सर्वाधिक तेज़ी से डाउनलोड होने वाला ये ऐप बन गया है। तेरह दिन में 50 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड इंस्टॉल किया है। ठीक है, और ये सबसे बड़ी बात है, इसकी दो बातें खास हैं कि ये आईओएस और जो एंड्रॉयड ऐप है दोनों पे ही उपलब्ध है, दोनों ही रूपों में उपलब्ध है। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र जो है उसके द्वारा इसको विकसित किया गया था। केपलर सोलह सौ उनचास सी ये क्या है? तो केपलर से याद रखिएगा, केपलर एक अ, अंतरिक्ष अभियान था जो कि किसका था? नासा का था। नासा का अंतरिक्ष अभियान था। इसमें केपलर टेलीस्कोप लगा हुआ था, तो उसको क्या कहेंगे? Kepler space telescope. किस लिए ये गया था? इसका मुख्य काम था कि ब्रह्मांड में, अंतरिक्ष में ऐसे ग्रहों की खोज करना जो पृथ्वी सदृश हों, अर्थात पृथ्वी के आकार के हों और रहने योग्य हों, और जीवन की खोज एक प्रकार से करने के लिए केपलर को भेजा गया था। 2009 में इसको भेजा गया और 9 वर्ष बाद अर्थात 2018 को नासा ने इसको रिटायर घोषित कर दिया। अभी हाल ही में इसके जो द्वारा लिए गए चित्र थे उनका अध्ययन किया गया, आकलन किया गया, उसमें केपलर सोलह सौ उनचास सी नामक एक ग्रह की खोज की गई, ठीक है ना, जो कि पृथ्वी से 300 प्रकाश वर्ष की दूर है और आकार व तापमान में लगभग पृथ्वी के समान है। और ये गोल्डी, सबसे बड़ी बात है कि गोल्डीलॉक्स जोन में स्थित है। गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है दोस्तों? ये एक खगोलिकी की भाषा है, अंतरिक्ष विज्ञान की भाषा है, जिसका एक सामान्य अर्थ होता है किसी तारे का निवास योग्य क्षेत्र, अर्थात जैसे सूर्य है, इससे पृथ्वी जो है, ये जो पृथ्वी ग्रह है, ये निवास योग्य क्षेत्र में स्थित है। क्यों? क्योंकि न तो बहुत ज़्यादा ये पास में है, न तो बहुत ज़्यादा दूर में है। बहुत ज़्यादा पास में रहती पृथ्वी तो यहाँ जो पानी रहता, जल रहता, वो उबल उबल रहा होता, ठीक है, और यहाँ पर जीवन समाप्त रहता, जीवन नगण्य रहता। इसी तरह अगर बहुत ज़्यादा दूर रहता है, जैसे प्लूटो वगैरह हैं, ठीक है, अरुण वरुण है, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा रहता, उसमें भी जीव का रहना संभव नहीं होता, और जो जल रहता भी तो गल जाता, अर्थात बर्फ बन जाता, ठीक। तो पृथ्वी जो है गोल्डीलॉक्स जोन में है। इसी तरह अंतरिक्ष में कई ऐसे ग्रह हैं जो गोल्डीलॉक्स जोन में अपने तारे के सापेक्ष स्थित हैं। तो यह तारा भी जो यह ग्रह भी जो स्थित है वो गोल्डीलॉक्स जोन में स्थित है। नासा की बात करें तो नासा के बारे में हमने कई बार आपको बताया हुआ है। इसका फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. USA government की एक शाखा है, वाशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है, अमेरिका की राजधानी में, और 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को इसकी स्थापना हुई थी। आज है 21 अप्रैल। आज के दिन भारतीय लोक सेवा दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? बड़ी बड़ी अच्छी कहानी है इसकी। एक बार वल्लभ भाई पटेल ने पहली बार जब स्वतंत्र भारत के प्रथम लोक सेवा सत्र का आयोजन हो रहा था, और ये आयोजन हो रहा था मेटकॉफ हाउस में। कहाँ? मेटकॉफ हाउस में। यहाँ पे उन्होंने एक ऐतिहासिक संबोधन दिया था लोक सेवकों के लिए, सिविल सेवकों के लिए, और इनको स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहा था। ये एग्जाम में पूछा भी गया है यूपीएससी में कि स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया किसके लिए यूज किया था सरदार पटेल ने, तो इन्हीं के लिए यूज किया था, लोक सेवकों के लिए, स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया। और ये जो भाषण इनका हुआ था 21 अप्रैल को ही हुआ था, तो इसीलिए 21 अप्रैल को भारतीय लोक सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसी याद में एक संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस भी मनाया जाता है दोस्तों, वो 23 जून को मनाया जाता है, ठीक है ना। और 2003 से संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस मनाया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र लोक, लोक सेवा दिवस, भारतीय लोक सेवा दिवस, इसमें अंतर है, ठीक है, दोनों डेट में भी अंतर है। ये 21 अप्रैल को मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र वाला 23 जून को मनाया जाता है। अगला टीम मास्क फोर्स, ये एक अभियान है बीसीसीआई द्वारा संचालित। इसमें प्रमुख जो महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं जैसे सौरव गांगुली, सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, स्मृति मंधाना वगैरह बड़े क्रिकेटर, सम्मानित क्रिकेटर, उनके साथ कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एक अभियान चलाया गया जिसका नाम टीम मास्क फोर्स है। बीसीसीआई क्या है? भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है। इसका मुख्यालय मुंबई में है। अध्यक्ष इसके वर्तमान में सौरव गांगुली हैं। 1928 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है ना।
गार्टनर 2019 डिजिटल कार्यस्थल सर्वेक्षण के अनुसार सबसे डिजिटल कुशल देश किसको घोषित किया गया है? भारत। देखिए, विभिन्न देशों में सर्वेक्षण किया गया डिजिटल कार्यस्थल का, ठीक है, उनकी गुणवत्ता की जांच की गई और भारत को विश्व में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत गिने चुने ऐसे इंडेक्स होंगे या नगण्य होंगे जिनमें भारत पहले स्थान में होगा, तो इसमें भारत पहले स्थान पे है, दूसरे स्थान पे ब्रिटेन है, तीसरे स्थान पे यूएसए है, ठीक है। गार्टनर क्या है? एक शोध कंपनी है, शोध और सलाहकार कंपनी है अमेरिका की। स्टैमफोर्ड में इसका मुख्यालय है। मार्च 1920 से ही यह कार्य कर रहा है, बहुत पुरानी है। एक बहुत बड़ा, एक बहुत अच्छी खबर आपके लिए है कि अखिल भारतीय टेनिस संघ, ये एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसने अपने यहाँ जो मानद पद होते थे, आजीवन अध्यक्ष के, उपाध्यक्ष के लिए, आजीवन सलाहकार के जो पद थे, खेल मंत्रालय की सिफारिश निर्देश पर, सिफारिश नहीं कहेंगे, निर्देश पर एक लेटर जारी करके इन पदों को समाप्त कर दिया। इससे जो वरिष्ठ खिलाड़ी हैं उनको काफ़ी झटका लगा है इस निर्णय से। अगला है सालाजार पिट वाइपर। अभी सालाजार पिट वाइपर या ग्रीन पिट वाइपर भी इसको बोलते हैं। Green pit viper Arunachal Pradesh में खोजी गई वाइपर की एक प्रजाति, बहुत विषैला सांप इसको माना जाता है, ठीक है ना। बहुत ही अजीबो गरीब जादुई डिजाइन भी है इसकी। और जे रोलिंग की एक पुस्तक थी हैरी पॉटर, जिसपे मूवीज भी बनी थी, उसमें एक काल्पनिक चरित्र के रूप में सालाजार पिट वाइपर को ही दिखाया गया था। तो यह प्रजाति खोजी गई कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। टीवीएस जो कि भारत की अग्रणी मोटरसाइकिल कंपनी है, इसके द्वारा यूनाइटेड किंगडम की मोटरसाइकिल कंपनी नॉर्टन, जो कि लगभग 125 वर्ष पुरानी या उससे अधिक पुरानी कंपनी है, मोटरसाइकिल कंपनी है यूके की, यूनाइटेड किंगडम की, उसका अधिग्रहण जो है टीवीएस ने कर लिया है। देखिए, हमने आपको कई बार बताया है यूनाइटेड किंगडम के बारे में। एक संज्ञा है ग्रेट ब्रिटेन। ग्रेट ब्रिटेन में कौन-कौन शामिल हैं? इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, ठीक है, ये तीन शामिल हैं, इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड। इसी, इन्हीं तीनों में जब हम, अर्थात ग्रेट ब्रिटेन में जब हम उत्तरी आयरलैंड को शामिल कर लेंगे तो यूनाइटेड किंगडम हो जाता है, ठीक है। तो यूनाइटेड किंगडम, ग्रेट ब्रिटेन कई बार हम आपको बता चुके हैं, लेकिन अभी फिर से जिक्र आया तो फिर से बता दे रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना।